नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Rajiv Singh practising paediatrician हूँ इंदिरापुरम इलाके में, गाज़ियाबाद ज़िले में। आज हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेके आए हैं जो कॉमनली मिस्ड होता है और स्पेशली रात वगैरह में होता है तो बहुत बड़ी एंग्जाइटी देता है। आपका फेवरेट चैनल healthink, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, लोगों को बताएं सो that उन्हें इन कॉमन होम टिप्स का आपको उनको फ़ायदा मिले और पेरेंटिंग में दिक्कत नहीं हो। सो, आज का टॉपिक हमारे लिए क्या है, how to approach a excessive crying baby. तो जब हम बात कर रहे हैं एक्सेसिव Crying Baby की, तो हम ये प्रिज्यूम करके चल रहे हैं कि ये बच्चा छोटा है। छोटे का मतलब मोटा सा आप मान के चलो न्यूबॉर्न टाइम से लेके करीब चार से पाँच महीने तक। अब एक सिचुएशन ये आती है कि रात में बच्चा दो बजे उठ के रोए जा रहा है, रोए जा रहा है और रोए ही जा रहा है। आपने अपनी तरफ से सब कुछ कर लिया, तो क्या वो चेकलिस्ट है जो हम क्विकली रन थ्रू करके और कुछ टॉपिक्स, कुछ चीज़ों को हम एनालाइज करके एक कंक्लूजन तक पहुंचने की कोशिश कर सकते हैं। समस्या बहुत बड़ी है क्योंकि छोटा बच्चा आपको हमारे आपके जैसे बता नहीं सकता। तो थोड़ा सा जानकारी, थोड़ी सी ऑब्जर्वेशन और थोड़े से वार्निंग साइंस को पहचानना हमारे लिए ज़रूरी है इस बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ को एनालाइज करने के लिए। सो चेकलिस्ट में सबसे ऊपर क्या आता है, अगर एक बच्चा रोए जा रहा है, रोए जा रहा है, सो सबसे पहले हम उसको हंगर मान के ही चलते हैं। जनरली हंगर वाली क्राई कैसे आएगी, धीरे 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 आते हुए ऊपर जाएगी। वो दो बार रोएगा, फिर चुप हो जाएगा, फिर चार, फिर छः, फिर ऐसा ऐसा करके फिर वो पीक पे जाता है। सो अब इसका सोल्यूशन क्या है, तो आपको हमने प्रीवियस वीडियोस में बनाया बताया हुआ है कि बच्चा रोता है, ब्रेस्ट पे जाता है, और अगर हमें ये दिखता है कि बच्चा दो घंटे सोया है तो शायद उसका पेट भरा हुआ है। सो, अगर फिर भी आपको डाउट है तो आप क्या करेंगे, अपना दूध माँ निकाल के कटोरी चम्मच से जो छः घंटे रूम पे रख सकते हैं उससे टॉपअप कर देगी। याद रखिए, मैंने बॉटल फीड कभी भी प्रमोट नहीं किया है और आपको भी बॉटल से बाहर आना चाहिए। वो हमने प्रीवियस वीडियोस में इसके नुकसान बताए हुए हैं। अब लग रहा है आपने निकाला हुआ दूध दे दिया, उसके बाद भी रो रहा है, तो एक ये स्पेशल सिचुएशन है जहां आप फार्मूला मिल्क यूज़ कर सकते हो, बट काउ मिल्क, कोई भी animal milk, buffalo milk, goat milk किसी भी तरीके से डाइल्यूट करके कैसे भी करके नहीं देना है। तो अपने पे तीन ही रास्ते हैं, माँ का दूध, निकाला हुआ दूध और फार्मूला मिल्क। जैसा लिखा हो वैसा ही बनाना है, तीस मिनट से ज़्यादा बना के नहीं रखते हैं। देने का तरीका क्या है, एक छोटे बेबी को अगर वो डायरेक्ट ब्रेस्ट फीड नहीं कर पाता जिसके बहुत कारण हो सकते हैं, जैसे नाक बंद हो सकती है, निप्पल सोर हो सकता है, निप्पल छोटा हो सकता है, निप्पल अंदर हो सकता है, लैचिंग मेथड गड़बड़ हो सकता है। तो इन सारी चीज़ों की वजह से बच्चा दूध होते हुए भी शायद दूध नहीं पिएगा। सो कटोरी चम्मच पहला, दूसरा पैलेडे आता है। पैलेडे को अगर हम लोकली बोलेंगे तो चोंच वाला दिया जैसा मेटल का आता है, जनरली दिवाली वगैरह में भी यूज़ करते हैं, करीब 15 एम एल का वॉल्यूम होता है। सो वो भी यूज़ किया जाता है, स्पेशली हम अपने आई सी यूज़ में यूज़ करते हैं उन चीज़ों को। तीसरा तरीका होता है सिरिंज से निकाल के पिला सकते हैं। चौथा होता है ड्रॉपर जो आपके अवेलेबल है किसी भी ड्रॉप्स में, उसको आप यूज़ किया जा सकता है। तो ये हो गया हंगर। इसके बाद अगर बच्चा शांत हो गया तो आपको पता चल गया कि ये भूखा था, जो सबसे कॉमन प्रॉब्लम है। दूसरी मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम, हम कॉमन से लेस कॉमन की तरफ जा रहे हैं, नाक बंद। नाक बंद is such a small thing जो कई बार इग्नोर हो जाती है या पता भी होती है तो हमें उसकी सीवियरिटी समझ नहीं आती है। छोटे बेबीज़ में होता क्या है कि ये ज़्यादातर सांस जो है आपकी नाक से ही लेते हैं और ओरल, ओरल कैविटी से आपका एयरवे से सांस लेना कॉम्प्रोमाइज रहता है 2 से 3 महीने तक। सो इट इज़ बेसिकली कि मुंह से मैं सांस नहीं ले पा रहा, सांस लेने का एक ही रास्ता है। नाक अगर मेरी बंद है तो ऑब्वियसली बेबी फीडिंग कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? एक दो सक करेगा, सांस फूल जाएगी, बच्चा हटेगा, फिर जाएगा, फिर हटेगा। तो अगर नाक खुली थी तो वो स्मूथ प्रोसेस था, 5-7 मिनट में दूध पी लिया उसने। अगर नाक बंद है तो इंटरप्टेड फीडिंग हो जाएगी, एक बार में पूरा वॉल्यूम नहीं जाएगा, तो हर थोड़ी थोड़ी देर पे दूध मांगेगा। और नाक ब्लॉक है कैसे पता करेंगे आप? बच्चे को आप ऐसे लेके घूमते हैं तो बच्चा कंफर्टेबल सूदन रहता है, जहां आप नीचे रखते हो रोना शुरू कर देता है, ब्रेस्ट पे पकड़ता है, छोड़ता है, पकड़ता है, छोड़ता है। नाक से खड़खड़ की आवाज़ आती है। एकदम क्वाइट रूम में अगर कान अपना नाक पे लगाएंगे तो वो साउंड आ जाती है और कई बार चेस्ट से भी साउंड आती है। जब नाक ब्लॉक होगी या रनिंग होगी तो नोजिया वॉमिटिंग टेंडेंसी भी बढ़ जाएगी, तो स्पिटिंग का एक जो पैटर्न था वो आप देखोगे कि बढ़ जाता है। सो नाक में सलाइन ड्रॉप्स डाल के या स्टीम दे के आप इसको हैंडल कर सकते हो। सलाइन ड्रॉप्स नमक पानी की ड्रॉप है, pre feed and pre sleep. जब ऐसा हो तो एक्सेसिव क्राइंग बच्चे में ये काफ़ी रिलीफ दे देता है। तीसरी बात टेम्परेचर की, अगर हाथ पांव ठंडे होंगे, कान ठंडा होगा as compare to core of the body, मतलब बच्चा फर्स्ट स्टेज ऑफ हाइपोथर्मिया में जा रहा है, जिसको कोल्ड स्ट्रेस बोलते हैं। केवल इस वजह से भी बच्चा रो सकता है। तो एक ये बहुत कॉमन और रिमेडियल चीज़ है। तो अगर ये ठंडा लग रहा है तो आपको कंगारू मदर केयर, मदर को अपने साथ रखना है, रूम टेम्परेचर बढ़ाना है और बेबी का टेम्परेचर बढ़ाना है। सो कपड़े ऐड करिए, पेरीफ्रीज को ढक दीजिए, मॉनिटर करते रहिए और रूम को और वार्म कर लीजिए। पंखा, कूलर, एसी जो चल रहा है थोड़े टाइम के लिए बंद कर सकते हैं। उल्टा भी होता है, अगर मैंने बताया कि हाथ पांव ठंडे थे तो घर जाते ही 4 कपड़े डाल देते हैं, तो जब आप ज़्यादा कपड़े डालोगे तो भी बच्चा अनकंफर्टेबल हो जाएगा। तो उसको कैसे पता करेंगे आप? बच्चा वार्म टू फील होगा, स्वेटिंग बढ़ जाएगी और आपको हटाने के बाद, स्पंज करने के बाद रिलैक्स हो जाएगा। सो तीसरा कारण आ गया टेम्परेचर। चौथा कारण अगर हम देखेंगे तो कोलिक। अच्छा, कोलिक के बारे में बहुत सारी मिथ्स हैं और इसमें समझना ये है कि इसको अभी हम भी बहुत ज़्यादा समझ नहीं पाए हैं, साइंस में भी बहुत इसमें प्रोग्रेस नहीं हुआ है। मोटी सी बात क्या समझते हैं हम लोग, जनरली ये टू वीक्स के बाद आता है, मेल में ज़्यादा आता है, first time mother, anxious mother में ज़्यादा होता है। अब इसका एक पेट दर्द हो रहा है, कोलिक का मतलब मोटी सी बात क्या है कि बच्चे में पेट दर्द हो रहा है, जिसको कई बार हम गैस बोल के पास कर देते हैं। तो अब कोलिक क्यों होता है, कारण किसी को एग्जैक्ट नहीं पता है, दो तीन थ्योरीज हैं, उस पर जाने की अभी एकेडमिकली ज़रूरत नहीं है। आपको तो डायग्नोज करना है, उसको जो मैनेज कर सकते हैं वो करना है। तो जनरली टू वीक्स के बाद male baby for reason not understood till now कि एक फिक्स टाइम पे बच्चा रोना शुरू करेगा। एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है, शाम के सात बजे, रात का एक बजे, सुबह के चार बजे, जनरली तीन घंटे ऑन एंड ऑफ रोएगा और बहुत ज़्यादा चीख चीख के रोएगा। फेस रेड हो जाता है, मुट्ठियाँ भींच लेते हैं और यूं अकड़ अकड़ के रोना शुरू करते हैं। ऑन एंड ऑफ अगर आपको लग रहा है ऐसा टाइम फिक्स किया, तीन घंटे ऐसा तीन दिन हफ्ते में हो गया और ऐसे तीन हफ्ते आपके गुजर गए, तो हम मोटा सा एक लेबल कर देते हैं कि ये एब्डोमिनल कोलिक है या इवनिंग इन्फेंटाइल कोलिक है। इसका मदर की डाइट से ऐसा कोई डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं है, क्योंकि इसमें डाइट बहुत बड़ा रोल प्ले करता है पेरेंट्स की तरफ से कि मदर ने छोले खा लिए तो राजमा खा लिया तो ये उड़द की दाल ले ली, इस वजह से होता है। बट साइंटिफिकली ऐसा कुछ भी स्टैब्लिश नहीं है। मदर को नॉर्मल डाइट जाने दीजिए। अब मैनेज कैसे करेंगे हम लोग, इसमें जनरली देखेंगे आप, बहुत पेरेंट्स वाउच करके बोलते हैं कि हींग लगाते हैं, अगर ना भी कह रहा हूँ तो आराम मिलता है। मेरा ये मानना है कि अगर बाहर ही कुछ कराना है, लगाना है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है तो आप लगा लीजिए। अगर कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है तो एक दो दवाइयाँ आती हैं, कोलिकेड या इस नाम से गैस्ट्रिका, ऐसी ड्रॉप्स आप दे सकते हैं। डोज will depend on बच्चे का वज़न क्या है। सो, चौथा ये हो गया। पांचवा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होता है, इमोशनल बेबीज़ होते हैं कुछ जिनमें कोई कारण नहीं है, देयर इज़ नथिंग. आपने फीड दे दी, नाक खोल ली, टेम्परेचर कम ज़्यादा चेक कर लिया, आपने उसको दवाई भी दे दी, हींग लगा लिया, तब भी बच्चा अगर रो रहा है तो इमोशनल नीड वाले कुछ बच्चे होते हैं जो आपके साथ कंगारू मदर केयर या स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट से अच्छा फील करते हैं। अब कुछ और चीज़ें हैं दवाइयों के अलावा क्या करें और कौन से सिनिस्टर क्राई है जिस पे आपको अस्पताल में जाना है। अब कुछ चीज़ें होती हैं जो आप मिस कर सकते हैं, उस पर ध्यान रखिएगा। अगर बच्चे को कान में दर्द आ गया, स्पेशली पूरा लिटा के आप सुला के पिलाते हैं अगर दूध, तो कान में दूध जा सकता है, स्पेशली बॉटल फेड बेबीज़ में। ब्रेन इन्फेक्शन, इसको बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं मानना है बट मिस भी नहीं करना है। ब्रेन इन्फेक्शन मेनिंजाइटिस में भी एक्सेसिव इनकॉन्सोलेबल क्राई होती है।
बॉयज़ में आपको ध्यान रखना है कि ज़रूर टेस्टिस, जेनाइटल एरिया ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे अगर टेस्टिस कई बार रोटेट कर जाता है और ये मेडिकल इमरजेंसी है तो टेस्टिस स्वोलन होगा, कलर चेंज हो जाएगा, ये आपको रेडिश होगा, रेडिश को इग्नोर किया, ब्लड सप्लाई कंप्रोमाइज़ होगी तो गैंग्रीन में भी बदल सकता है। कुछ बच्चों में जॉइंट्स में भी स्वेलिंग आ जाती है जो काफ़ी टाइम लग जाता है पकड़ने में। कुछ बच्चों में हार्ट की प्रॉब्लम्स होती हैं, उस वजह से भी अरिथमियाज, हार्ट रेट बहुत फास्ट हो जाता है, उस वजह से भी बच्चे रो सकते हैं। सो ये सारे बड़े सिनिस्टर चीज़ें हैं, तो इसको घर पे ही मैनेज नहीं करेंगे। अगर आपको लगे बच्चा सिक है, देखने में उसका चेहरा उतरा हुआ है, फीवर आ गया है, less than three months old बच्चा जिसको 101 से ज़्यादा बुखार आया है, could be a very early sign कि बच्चा रैपिडली डिटोरिएट हो सकता है और उसके अंदर इन्फेक्शन चल रहा है। तो छोटे बेबी में फीवर होना एक सिनिस्टर साइन होती है। कलर चेंज हो रहा है, हाथ पांव ठंडे हो रहे हैं, कहीं से भी ब्लीडिंग हो रहा है, सकिंग नहीं हो पा रही है, बहुत ज़्यादा पुअर क्राई है या एक्सेसिव इनकॉन्सोलेबल क्राई है, ये सारे पैरामीटर्स अगर आपको दिखते हैं तो शायद बच्चा कोई इन्फेक्शन में है, इसके लिए इमरजेंसी में या अपने पीडियाट्रिशियन से ज़रूर कांटेक्ट करें। लास्ट टिप, आपकी सारी दवाइयाँ ख़त्म हो गई, आपने उसको दूध पिलाया, नाक में दवाई भी डाल दी, पेट वाली भी दवाई डाल दी। So how do you manage without drugs a excessive crying baby? आप उसको अपने साथ रखिए, गुनगुना तेल लाइए, पूरी बॉडी की मालिश शुरू करिए, ऑडियो विजुअल स्टिमुलस कम कर दीजिए, बहुत शोर नहीं आना है, फ़ोन फ़ोन की आवाज़, लैपटॉप, टीवी की आवाज़ें कम करनी है, बहुत लाइट भी थ्रो नहीं करनी है, कंफर्टेबल करिए, रॉकिंग एंड रिदमिक मूवमेंट में उसको मूव कराइए। अपने मुंह से मदर की आवाज़ पहचानते हैं, कोई भी लोरी या कोई ऐसा साउंड, कोई ऐसा सॉन्ग आप उनको सुनाना शुरू करिए। तब भी नहीं रोएं तो यू कैन गो फॉर थोड़ा सा वॉक, रूम के अंदर कॉर्नर टू कॉर्नर घूमिए। फिर भी नहीं समझ में आता है फॉर अगेन रीजंस अननोन, इनको एक स्मॉल कार ड्राइव पे ले जाएंगे तो जनरली ये रिलैक्स हो जाते हैं। सो ये छोटी छोटी टिप्स हैं जो आप घर में कोशिश कर सकते हैं करने की। चेकलिस्ट आपकी चार पांच मैंने आपको बताई, उस पर दो या पाँच मिनट में वो चीज़ ख़त्म हो जाती है। उसके बाद भी बच्चा रो रहा है तो आपको अस्पताल जाना चाहिए। सिक बेबीज़ के कुछ साइंस मैंने बताई, उस पर ज़रूर नज़र रखिए, क्योंकि इस एज में बच्चा एक्सप्रेस नहीं करता है, कई बार चीज़ें मिस होती हैं, हमसे भी होती हैं, आपसे भी होती हैं, बट थोड़ा सा फोकस रखेंगे तो चीज़ें पकड़ में आ जाती हैं। सो अभी के लिए इतना ही। आगे हम आपको और अच्छे अच्छे videos common basic basic topics पे बताते रहेंगे। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड ज़रूर करिएगा। आपका फेवरेट चैनल है healthink और मैं डॉक्टर राजीव हूँ, पीडियाट्रिशियन, इंदिरापुरम।